तो आज हम बात करेंगे docker architecture की तो चलता पर स्लाइट की तरफ और देखते हैं docker के कुछ advantages है तो कुछ advantages देखते हैं हम लोग अच्छा यह dynamic RAM and storage allocations इसका क्या मतलब है इसका मतलब यह है हम यहां भी समझते हैं कि VM के case में क्या होता था यहां पर आपका hardware होता था राइट वीम के case पर यहां पर आपका hardware होता था hardware होता था इस hardware के ओपर आपका OS चलता होता था राइट OS operating system यह आप इसको कहते हैं hypervisor राइट और hypervisor के ओपर आप अपने docker चलते थे और docker के ओपर आप क्या करते थे आप अपनी एक machine create करते थे sorry यहां पर क्या होता था यह हम उसकी बना लिए हमने docker की यहां क्या आपका OS होता था hardware के ओपर आपका OS होता था OS के ओपर आपका VMware होता था और उसके उपर आपके वर्चुल मशीन होते थी आपके वर्चुल मशीन होते थी और यह तो आपको पता है और यहां पर वर्चुल मशीन के यहां पर क्या होता था आपका व्यम्वेर का OS होता था तो यह ऐसे होता था तो यह पता है आपको पता है OS कोई ने कोई अपनी साइज स्टोरेज जरूर लेता है तो वह स्टोरेज कहां से लेता था वह आपके हार्डवेर से लेता था हार्डवेर से लेता था राइट वह पूरे अपने हार्डवेर से लेता था अगर इसको रैम की जरूरत होती थी तो वह भी कहां से लेता था अगर इसको रैम की वह अपने यहां से लेता था राइट तो उस सब यहां से लेता था स्टोरेज भी यहां से पर रैम भी यहां से लेता था तो मगर उसमें क्या होता था आपके Docker में यह आपका hardware level है आप सको infrastructure कह दे з場 मतिक्ञेट इन फाइस्ट्रक्शर कह दे है उसको पर क्या होता था आप यह ले ले OS ले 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 और OS के उपर आप अपना Docker करते हैंगे ठीक है Docker इन जनापका होता था और इसके उपर हम क्या बनाते ठेब इस case में जैसे हम यह पर VM बनाते ठेब जैसे VM बनाते थे creation के टाइम हमें बताना पढ़ता था कि आपको कितनी RAM चाहिए, इसको RAM कितने चाहिए, hard disk कितने चाहिए, प्रोसेसर कितने चाहिए, राइट, virtual machine बनाते हुए, तो यह हमें pre-allocations, हमें pre-allocate करना पड़ती थी इनको अपनी सब भी resources, hardware और आपके storage, राइट, RAM और storage, जबके Docker के case में, Docker के case में ऐसा नहीं होता था, कि इसको चलना है, तो यह क्या करेगा, request करेगा image की, और आपके यहां पर Docker Hub है, Docker Hub से क्या होगा, Docker Hub से एक image आएगी उठके, वो image, Docker engine के पास जाएगी, engine एक image अपने पास रखेगा, और एक image यहां पर देदेगा इसको, राइट, यह image इसको देदेगा, और यह image कापी होगी, आपके container run होना शुरू हो जाएगा, राइट, तो यह, actually यह है आपके container का efficiency, यह देखें, Docker Streamline, the process by allowing you to construct a container image once and apply the same image consistently throughout all the deployment image, actually CLI continuous integration efficiency क्या होती है, आप इसको यह समझ लें, कि जैसे आपके, इसमें क्या हुआ है, कि अगर जैसे कोई भी टीम, टेस्टिंग या deployment team की किसी बंदे ने एक application में आई, चीक है, application में आई, container में, right, container में application में आई, आपकेश बनाएं, उसका image बनाया, image में बनाके उसने कहां भीज दिया, उसने image बनाके बेच आपके testing team को, right, क्योंकि अब ये image तो testing team के पास चलना ही चलना है, ठीक है, क् communist container का image बना हुआ है, testing team पास चलना ही चलना है, right, तो ये, आप समझ लें, ये efficiency है, आप इक आपने जो भी image बन ना दिया और उसको आप जहां भी डिप्लाइ करेंगे वह इसलिया आपकी कंसिस्टंट होगा और वह दूसरे प्लेटपर्म पर जाकर चलेगा ही चलेगा राइट एक होता है कॉस्ट एफिशनसी एक कॉस्ट एफेक्टिव है बहुत चीपर होते हैं डॉकर्स कूणके इस डियम वर्च्वर बशीने कीस में का आपको हाडवेर काफी महगा पर्चेश करना पड़ता है क्योंके पूरी जो आपकी वर्च्वलाइजशन होती हो आपके हाडवे वर्चुलाज़ेशन नहीं हो रही है आपके OS लेवल पर वर्चुलाज़ेशन हो रही है तो यह बहुत सस्ते होते हैं अच्छा इसके अंदर को आपको VM के अंदर क्या करना पड़तेगा अगर आप बिसमें OS लगा रहे हैं विंडोस सर्वर है तो आपके लिए इसके लिए ल यह तो आपक पता है कि लाइट वेट होते हैं बहुत क्योंकि इनका अपना कोई operating system होता नहीं है यह बहुत जाद लाइट वेट होते हैं 5% को इनका अगर देखी भी चाहें अगर 5% इनका operating system होता है अगर 2GB की file है आपके पास तो यह maximum 50 MB के करीब इनके पास files होती है जो Docker Hub से यह डाउनलोड करते हैं यह बहुत लाइट वेट होते हैं राइट और इसी लिए इससे पहले एक चीज़ आप यहां थे देख ले एक होता है image और एक होता है container राइट container अच्छा image क्या है image क्या है राइट हम जरह इसकी definition लेक्ट देख लेते हैं image actually क्या है जब आपना container stop हो राइट तो उसको image क्याता है ठीक है और अगर image running form में हो तो क्या बन जाता है वो आपका बन जाता है container राइट अगर image running form में हो तो वो बन जाता है आपका container container और अगर image अगर stop हो sorry image stop नहीं हो अगर image आपका running form में है वो container बन जाएगा और आपका container stop हो तो क्या बन जाएगा वो बन जाएगा image राइट अगर container आपका stop हो तो क्या बन जाएगा वो बन जाएगा image राइट क्योंकि image जब run होता है तो वो container बन जाता है और हमेशा container को आप किससे आप शेर नहीं करते है testing team को जब भी आप शेयर करेंगे वो image राइट जब भी आप कहीं भी Docker Hub पर आपको upload करना है तो आप मेशा upload करेंगे यह आपको स्थेंगर को देना है तो फिर आप उनको image ही देंगे यह यह अ उसकात container आपका running condition में होता है और यह image आपके बदियुन होता है यह read only होता है इसमें आप नहीं करते हैं चेंज आप container में करेंगे container में change करने के बाद फिर इसका image बनाएंगे तो यह थोड़ी हो आपको यह जहान में रखना होगा और इसके के लावा एक और चीज़ होती है कि देखें यहां पर हमारा ओस क्या चल रहा है तो यहां पर कंटेनर बे हमने का कर लिया हमने यूबिन टूल डाल दिया अब कोश्चन यहां पर यह राइस होता है कि हम देखाता है कि 95 परसंट कोड 95 परसंट कोड यह कहां से लेता है यह आपकी यहां से लेता है क्योंकि दोनों का लैने करनल सेम है लैनेक्स है और यूनिक्स है और यूबिन टू और रेड है 95 परसंट कोड यहां से लेता है और 5 परसंट कोड यह यहां से लेता है ठीक है अगर इन केस यहां पर ओएस विंड विपाऊर h руBOB ए जिए आपका विंडोस होता तो फिर यह कंटेनर कहां से लेता है तो एक्चुलिक्या होता है एक के विंडोस के चेस में कुक्याओध एक आप्चुलिया जो आपके डॉकर है इसकी औरम इसकी नेटिव लैंगविच ही लाइनेक्स है ठीक है ना तो मार्केट में सब linux पे चलते हैं तो ये उसी और उसी पर efficiently काम करते है linux पे तो 99 बर्शन लोग इसको linux पे इस्तुमाल करते हैं और पहले तो support नहीं थी अच्छा पहले तो support नहीं थी मगर अभी इस्टूल करना पड़ेगा राइट वह आप इंस्टूल करेंगे तो उससे क्या होगा उस टूल से कि यहां पर एक और चीज़ आपका जो टूल करेंगे यहां पर एक टूल आ जाएगा आपका राइट मैं इसको ज़रा दुबारा समझाता हूं तो देखें आपके पास आपका विंडोस है और यहां पर आपने युबिंटू लगाया होगा कंटेनर में तो हम क्या करते हैं 95 परशंट पहले हमारा क्या सने हम मैंने क्या बताया था कि 95 परशंट कोड यह कहां से उठाएगा यह आपके ओस से उठाएगा राइट तो मगर अब तो देखें ना 100% अपना जो युबिंटू का जो इमेज है वो डॉकर हब से लेकर आएंगे और क्या हमारा इमेज यहां पर साइज में बढ़ा हो जाएगा नहीं ऐसा नहीं है एक्चुली डॉकर नहीं अभी क्या है अभी एक टूल निकाला है जो काम करता है किस पर विंडोस टैन पर ठीक है न मुंडोस टैन पर काम विंडोस 10 के लिए कूमपटेबल है ठीक है न विंडोस 10 आपके tillव चारिया प्रो एंड इंतरपराइज लेवल पर इन दोनों पर उन्हें एक टूल निकाला है एकन बॉल है वह आपको डाउंलोड करना है निहा प्रडू तूल आपको डाउनलड करना है और Windows 10 में आपकी प्रियरेक्विजिट क्या है कि आपका Hyper V इनेबल होना चाहिए और आपकी वर्चुलाइजेशन जो बाइस में होती है आपके सैटप में बाइस के सैटप में होती है वो इनेबल होनी चाहिए तो आप क्या कर सकते है आप वो टूल इस्टॉल कर सकते हैं वो टूल जब इस्टॉल होगा वो टूल कहां इस्टॉल हो जाएगा वो आपका टूल यहां पे इस्टॉल हो जाएगा ठीक है और उसके अंदर सारी Ubuntu की उसक लिए फाइल क्या होगी आप जो फाइल है यूबंटू को चाहिए वो कहां से लेगा वो फिर यूबंटू अपनी फाइल लेगा इस टूल से राइट और आपको पता है लिनुक्स पैसे ही छोटा होता है साइज में इतना बड़ा अपरेटिंग सिस्टम नहीं होता है ठीक है रहे हैं और यह से अपनी फाइल लेगा और फिर वह अपने कंटेंज में जित्क यह फाइल फॉनेंad 70 फ इस टांसे भूबर से लिए यहँजए यहां से लेगा और बाकी बाकी जो फाइल हैं वह आपके से लेगा तो इस तरह आप्कर अपडेट करेंगे किल बापनी है तो बना कि आपने उस पे container बना दिया Ubuntu का अब Ubuntu क्या करेगा जब भी आप image करेंगे copy 5% आपको यह मैंने पहले बताया था कि 95% code वो आपके OS से लेता है तो क्या करेगा वो कहां से लेगा फिर OS से नहीं लेगा वो इस टूल से लेगा राइट ठीक है वो टूल से अपना code लेगा और आपको image बना के देदेगा और Ubuntu आपके container में रन हो जाएगा और इसके माद वर्शिटाल डिप्लाइमेंट है ठीक है वेदर और फिजिकल हाडवेर वर्चुल इन्वर्मेंट और क्लाउड प्रिलफर्म दॉकर आपको आप कहीं भी इंस्टॉल कर सकते हैं वर्चुल इ इमेज को क्यों इमेज होता है ना इमेज आप कहीं भी उसको कर सकते हैं और इमेज की री यूजबिलिटी ठीक है ना यह री यूजबिल भी होता है डॉकर प्रोमोट्स इमेज री यूज अलोईंग यू टू रेडली डिप्लाई consistent environment में राइट तो यह मैंने आपको पहले बनाते हैं ठीक है ना आगर इगर उसके पास यहां पर इमेज डाउंगोड हो गया अब एक आपने और आपकी बनाई आपने कंटेनर बनाया ठीक है यह इमेज यहां इमेज इमेज भीऊ भीज देगा. तो यह इमेज इमेज भीज देगा. तो इस तरह ही काम करता है, right? लाप कुछสस्ञ में आगय होगा, हम इसको दुबारा कर लेते हैं, एक दुबारा बताते हैं docker engine क्या करता है, docker engine जब भी container बनाता है ठीक है याँ इसे container बनाना है, container मुझे ubon 2 बनाना है तो docker engine क्या करेगा एक image उठाकर लेकर आएगा अपने पास राइट वो एक image उठाकर लेकर आएगा अपने पास यहां से आपके एक image लेकर आएगा यहां पर अपने पास वो इसको से इस्टोर कर लेगा क्योंकि Docker क्या करता है सबसे पहले अपने पास image को इस्टोर करता है और फिर इमेज कॉपी कर देता है यहां पर और container आपका Ubuntu का container आपका चल जाता है ठीक है अगर आपने एक ओर इमेज कंटेनर बनाना यार किसी को आपने इमेज भीजनी है या एक और कंटेनर बनाना है तो docker engine क्या करेगा यह image को reuse करेगा और वो इस कंटेनर को भीज़तेगा तो यह reusability of image होती है ठीक है और यह rapid creation rapid creation क्या है एक्चली यह बहुत जल्दी बन जाती है कि काफी fast होता है क्योंकि आप जब image बनाते हैं तो यह rapid creation कर लेता है आपके पास राइट तो इसमें आएक देखें reusability आप क्या कर सकते हैं अब यहां पर आपने image बना लिया इस image को क्या किया आपने कुछ अपना काम किया इसमें कुछ दूसरे software आपने install किये ठीक है कोई officer अपने install किये और इसका दुबारा image बना कर आपने का भी दिया आपने इसको share करा दिया किसी और के साथ ठीक है ना ये image बनाया image को आपने शेयर करा दिया किसी और के साथ ठीक है ना अब इस image में क्या होगा इस image में जो ये image आया था ठीक है इसके अंदर कुछ software थे कुछ आपने बनाए यहाँ पर और उसका image बना गया आपने दुबारा इसको शेयर कर दिया तो ये reusability भी है इमेज की कि आप इसको भी ऐसे भी री यूज कर सकते हैं राइट तो अब चलते हैं हम लोग इसके डिस अड्वांटेज पर अंसुटेबल फार जीव एडिपेंडेट अप्लिकेशनस अचा डॉकर क्या है एक्चली डॉकर जो रिच्ग्रैफिक्स है ज्यसके आपकी विंडो जै इसके लिए सूटेबल नहीं है ठीक है ना इसके लिए शूटेबल नहीं है जैसे आपको कुछ इंटरफेस नजर आ रहा आजय एंड लॉबस्ट टूल दन मेंजमेंट प्रेक्टिस थी के रोबस्ट टूल दन मेनेज्मेंट प्रेक्टिस तो ज्यादा कंटेर तो इसको हैंडल करना कुछ मुछ्किल होता है कि नमर अफ कंटेर्ण सापके ज्यादा है अगर हम बात करते हैं आपके पास समझ लें टेस्टिंग टीम के पास एक आपने इमेज बनाया है राइट चला हम यहां से देखते हैं यह आपका कंटेनर चल रहा है और नीचे क्या चल रहा है आपका डॉकर चल रहा है यहां पर यहां पर क्या चल रहा है यहां पर आपके चल रहा है कि वैस कि युबंटों कि सॉर्ड ठीक है कि मुझे आपका कंटेनर है ठीक है है कंटेनर में क्या आपने लिखा हुआ है आपने यहां पर काली या लाइनेक्स जो भी दिया को आपने कुछ भी लिखके यहां पर आपने दी हुई है ठीक है चलो हम यहां पर ले लेता है रैट है ले लेता है चलो इसको सिंपल कर लेता है रहा है और यहां पर छाल रहा है ठीक है आपने क्या किया यहां का डॉकर है रनिंग कंडिशन में क्रास्ट इस रिट फर्म क्या होता है है राइट कि यहां पर विंदोज चल रहा है और यहां पर आपका क्या चल रहा है यह आपका कंटेनर समझ ले हैं हम सिर्फ OS की बात करते हैं यह आपका docker आ गया और अगर यहां पर आपकर अगर यहां पर OS आपका Linux तो यह यहां पर रन नहीं होगा यह आपको problems करेगा ठीक न यही इसमें लिख यही इसकी definition में cross platform right comfortable issue when moved to a cross platform तो यह comfortability के issue का आपको देएगा तेकर यहां पर आपने Windows का operating system चल रहा है और यहां पर Linux चल रहा है और आपने container बनाया इसका image बना के आप शेयर कर रहे हैं तो यह इसके लिए जरूरी है कि यहां पर भी Windows operating system हो ठीक है न Linux नहीं हो सकता ठीक है और यहां पर भी Windows यह operating system है right Linux नहीं हो सकता और एक दूसरे scenario में अगर यहां पर आपका क्या चल रहा है यहां आपका क्या चल रहा है और यहां पर आपका क्या चल रहा है सेंटोस ठीक है अब यह देखें अब यह भी Linux है यह भी Linux के 95% इनका आपका पता है यह पता है कि करनल 95% कोड अपने शेयर कर रहे हैं उनिक्स इंवार्मेंट के तो क्या यहां पे ढूंटर आपका इमेर्ज इक recos permanentlyimiz करेगा उचर्ट का जिक्तार आपको ब्राइब आपके यह अभी चार्ट जाएं और यह बड़ा इस जीजव होती है काफी पे स्टूटट्स काफी भूल जाते हैं तो लाइने के उसमें क्योंकि ये दोनों यूनिक से कोड़ से अपने करनल में इनके यूनिक से कोड़ होता है तो स्टुडेंट समझते हैं के शायद ये चल जाए मगर नहीं ये भी क्रास प्लेट फॉर्म आपको कंपरेटिबली के इशू देगा जो आपका यहां पर चल रहा है सेम ओएस आपका इधर भी चलना चाहिए ठीक है तो यह जरा ध्यान में रखेंगे जाकर अप्लिए डिमिनिश्म इप्ड डेवल्पिन टेस्टिंग इंवर्मेंट इफर इन सच केस वर्च्वल माइट भी मोर रीज़बल राइट अब अच्छा इसमें क्या होता है कि आपने रेड हैट पर काम कर रहे हैं ठीक है आपके जो डेवलपर है आपकी डेवलपर टी विंडोस का है ठीक है जब इस तरह की कंडिशन हो ठीक है ना इस तरह कंडिशन हो कि आपका डेवलपर काम कर रहा है आपके उस पर रेड हैट पर और आपकी टेस्टिंग टीम जो काम कर रही है आपकी टेस्टिंग काम कर रही है विंडोस पर ठीक है तो इस केस में क्या करन व्यम्ट के इंवार्मेंटे काम करें यह शूटल ज्यादा सूटल है ठीक है और डेटा रिकवरी और बेक एंचे डाकर डिजाइन फ्लासी मेकस मेकस डेटा रिकवरी और बेकप सालोशन लेस्ट फारवर रिग्वारिंग एरिशनल कस्टिशन अंड प्रैक्टिस इसमें कि अच्थ्टिश करें कॉंपूनेंट ओफ दॉकर्स राइट बात करते हैं कुछ अर्टब करदेक्जर के लिए है तो देखते हैं今天 कैसे करता है तो सबसे पहले हैं आपका डेवलबर है लिएक् AusGkill provider है विएग का डेवल्बर है विज विच्थान राइट इसको बना ले आ developer आपका, ठीक है, developer क्या करता है, developer एक docker file बनाता है, यह आपके docker file है, इसके अंदर क्या लिखा होता है, इसके अदर actually वो अपने requirement लिख देता है, ठीक है, यह क्या करता है, यह generate करता है docker file, और इस docker file में क्या होता है, actually docker file में यह लिख देता है, कि मुझे क्या चाहिए इनको यूबन्टु चाहिए ठीक है और इसको अपनी है डिपेंदेंसी टैन हर्थ टेण जी प्लस है क्यू यू रेक्वार्मेट चैनल डिपेंदेंसी फाइल है और कुछ रिकॉयर रेकॉरिड फाइल चाहिए है लाइक आप इसको समझ ले कि इसको कुछ software चाहिए, कुछ software चाहिए, dependency के लिए, और कुछ directories चाहिए, कुछ name के साथ, और कुछ file चाहिए, बहुत से चीज़ें चाहिए, ठीक है, और यह Docker file बनाना कोई इतना मुश्किल नहीं है, सिर्फ इसको requirement होती है, आपको Docker file को सिर्फ लिखना होता है, और Docker file बन ज जाती है, ठीक है, कोई भी इतना ज़रा को मुश्किल नहीं होता है, ठीक है, यह Docker file बनाता है, और यह क्या करता है, यह भेजता है, आपके Docker engine को, राइट, और यह इसको भेज देता है, आपके Docker engine को, ठीक है, यह आपके Docker engine को भेजता है, यह आपको Docker engine है, ठीक है, इसको做am nu बोलते हैं और झाल जाट रगता है इसकी एक इमेज बनाके रख लेता है है ठीक है इमेज बना लगते FOR future use के किसी और गारी से आर गळिल कर स정이 से चाहिए तो फोठेगा और इस से वो क्या करता है, इस image से क्या बना देता है, इस image से बना देता है container, ठीक है, वो इससे क्या बना देता है, container बना देता है, आपके developer के पास container चल रहा होता है, वो अपना काम करता है, सारा जो भी उसने काम करना होता है, और वो उसके पास, जो भी उसके required file होती है, उस container में होती ह ठीक है तो फिर developer क्या करता है यार यह में ने तो बना लिए अब future use के लिए मैं इसको upload कर देता हूँ docker hub पर ठीक है वो क्या करता है इसको docker hub पर upload कर देता है right इसको upload कर देता है docker hub पर ठीक है और docker hub पर भी upload करने के लिए आपको इसके account होते हैं एक public होता है public तो नहीं enterprise level के जो count होता है ना वो वो आप upload कर सकते हैं ठीक है ना तो यह इसको docker hub पर upload कर देता है कि इसकी spell है गलत होगी है कि इसको आप हब कर ले docker हब पर upload कर देता है ठीक है अब किसी और को यहीं सेमेज चाहिए वो क्या करेगा उसके पास भी तो docker engine चल रहा होगा डाकर इंचल क्या करेगा इसको pull करेगा ठीक है यहां से इसको क्या करेगा इसको pull करेगा और कि इसको pull करेगा डाकर इंचल के पास वोगी जाजेगी वो में जमेज अपने पास एक कॉपी रखेगा वह बंद धर यहां पर तीक है यहां पर यहां पर एक चार बन जाएगा ठीक है और यहीं फाइल वो क्या करेगा इसी image को copy कर देगा इस container पर यह container आपका चल जाएगा ठीक है तो अगर इससे इलावा किसी और को चाहिए वो क्या करेगा ठीक है किसी और को चाहिए वो भी से इंडाकर हपसे जाएगा उसको पूल करेगा और अपने पास वो काम करता है पूरे environment का ठीक है तो अब हम चलते हैं किस तरफ डॉकर इंजन हो गया आपका ठीक है न और यह डॉकर फाइल हो गई ठीक है यह डॉकर फाइल हो गी तो इसकी कुछ definitions देखते हैं हम लोग तो चलते हम definitions की तरफ docker domain or docker engine actually क्या हूता है docker domain updates on the highest level यह तो आपको पता है कि होस्स पर काम करता है यह पता है कि होस्स foul आपक चोवHB 他的 house payment करता है ठीक दो कि आपको देख लें कि यह आपका infrastructure- должна यह host OS और आपका यह Docker ठीक है जो हमने किया था यह आपका hardware आ गया यह आपका host OS आ गया और आपका यह आ गया Docker ठीक है तो Docker host OS it is responsible for executing container and managing Docker services Docker demon can also communicate with other demons ठीक है न यह क्या responsible क्या होता है है contrainer को चलाने के लिए just consciousness होता है यह आपको पता है कि Docker के ऊपर containers होते हैं राइट और कंटेनर यही बनाता है आपका डॉकर्स और यह इसको चलाने के लिए राइट और यह डॉकर एक से जादा उससे बाद भी कर सकता है राइट अच्छा डॉकर क्लाइट क्लाइट क्या होता है अच्छा देखें ऑफ क्लाइट क्लाइट आप जो भी आप टर्मिल खोलते हैं और छो भी आप कमांड लाइट देते हैं तो वह का क्लाइंट होता है ठीक है और डॉकर होता है वो आपके client से बात करता है राइट जो भी आप CLI port जो आपने खोली है जिस पर आपके command line port है जिसे आप commands लिखते हैं pull या आप कहते हैं आप pull करो run करें तो वो command line होती है और जो आपका terminal है वो client है और docker engine client से बात करता है ठीक और docker client imply command address appear to communicate with the damion ठीक है जब भी आप जो भी अपनी commands जो टाइप करते हैं in the CLI port terminal पर the client terminal send these instructions to the docker terminal वो क्या करता है आपके docker engine को भी देता है और docker engine हमेशे अपने client को response करेगा यह अशा नहीं उसरता है कि docker engine आपको किसी और को response करें नहीं docker engine client को response करेगा और जो आपका client है वो docker engine से docker engine के साथ interact करेगा ठीक है और docker client can communicate with multiple diamonds docker multiple engines simultaneously ठीक है एक docker client मुख्लिफ आपके docker engine से बात कर सकता है docker host docker host offer an environment for running and executing application it encompasses docker domain container images network and storage right docker host क्या होता है actually आपका host तो है जिस पर सारा काम हो रहा है यह आपको हर चीज़े प्रोवाइड कर रहा है यह आपका host है इसी के ओपर सब काम हो रहा है देखेंगे देखेंगे ना और इसी पर सारा काम हो रहा है आपके docker host पर राइट तो यह आपका docker host है टकर हाउ का यह और डाकर हम आपके गास को कूलर olarak करता है यह चार पर इस सब्सक्राइब करता है Estamos जिसको था हूब में क्या होता है जैसे आपको पता है जिसका हम गार हब कहते हैं यहाँ पर कोई बंदा सकता है पॉब्लिक लीलिजी प्राइब इंटरप्राइज को चाहिए अपनी प्राइवेट रिजिस्ट्री तो वह अपका अकाउंट बनता है और फिर अपना प्राइवेट एरिया था वह इनको चेक कर सकते हैं अच्छा, docker images क्या है? docker images are read-only binary templates implied to create docker containers यह तो आपको पता ही है कि docker images क्या होता है? यह read-only होती है और image से आपका container बनता है यह हम काफी दफ़र discuss कर चुके हैं method for creating an image आप कैसे-कैसे create कर सकते हैं? retrieve an image from docker hub आप docker hub से ले सकते हैं और generate an image file using a docker file आप docker file जो मैंने भी आपको बताया है docker file से आप image बना सकते हैं right? अच्छा produce an image from an existing docker container यह आपका container चल रहा है यह container है इसकी भी आप image बना सकते हैं right? तो तीन तरह से बना सकते हैं एक आप Docker File से बना सकते हैं ये Image, ठीक है, एक No.1 आप Docker File से एक Image बन सकती है, ठीक है, आपके existing container से आपकी Image बन सकती है, ठीक है, यहाई एक Image आप Docker Hub से भी ले सकते हैं, रेट्रेव कर सकते हैं, ठीक है, यह तीन तरफ से इमेजिस आप बना सकते हैं, तो ये था आज का हमारा लेक्चर, एडवांटिज हमने डिसक्स किया है, अपने डॉकर के, और पूरी इन्वाइर्मेट को हमने देखा, डॉकर की, डॉकर कैसे आपको एक इमीज फाइल कैसे क्रियेट करनी है, इसको भी हमने देखा, डॉकर फा पाइल कैसे बनाते हैं, और ये सब चीज़ें में प्रैक्टिकली देखेंगे, डॉकर की इंस्टालेशन भी देखेंगे, तब तक के लिए मुझे इचास जीजिए, अल्लाहाफेज